नम्या नम्या का थामा सुने ले साड़े चैनल नू सस्क्राइब करो जदों उस मालक दे दर्बल दुर्दा होया जग्यासू इकला रह जान दे उनू कई बारी इंज लगदा है कि मेरा कोई सहाई नहीं कोई साथ ही नहीं क्योंकि ये सारा ही शवद अकाल पुर्ख दे दर्बल जान दियां उस रस्ते दा जिकर एदे बिच आंदा है जिड़े लोग के दर तुर्दे ने ए उनना दे शवद ने जादा तर किनारे ते खलोन बाड़े यां दी पीड हुंदी है बेडिया नू वेख लेना बेडिया दी व्याख्या कर देनी ये बहुत सारे लोकां दे ही से विच आंदा रहिंदा है तरमदे मारगते जदों सफर करना है उस पारले कंडे जानवास थोड़े ज़ए बंदे ने जड़े बेड़ी दे विच पैर रख देने नहीं ते आपां क्योंकि जड़ा रस्ता है उदे विच छलाने लेराने जिस दर्यार नू पार करना है जिन्नू माराज ने पावसागर क्या है बाणी विच संसार समंदर क्या है जिदे इस पासे साड़ा डेरा है ते पारले पासे उस अकाल पुर्खदा कर है विचकार सारा पावसागर है उनू पार करना है पावसागर दा मतलब उदारन दिती गई है कोई उते दर्या नहीं पावसागर साड़ा आपना ही बनाया हुए जो पिशले जदों दा जीवन सानू मिलदा रहा है अकाल पुर्ख वैगरू बलो उदों तो लेके सारे ही जनने जनम असी तारन कीते ने उनना जनमा दे विच जनने असी करम विचार आदिक कीते पावनावा इकठिया कीतिया उनना दा एक मजबून बने है ते साड़ी दूरी उस अकाल पुर्ख तों उननी बद दी गई ओ विच गैब बन गया उदे तो दूरी बनी वदा होया पहली वाज ठीक सी शुरूरी ओ जननी दूरी बनी है ओ साड़ा पावसागर है जनने यसी करम करने हैं उनने ओ विचाल छला बन जानदा है लेरा बन जानदा है तुसी सलोक वारां ते वदे एक पड़ो पिछे व्याख्यादी मैंनो समा मिले है गुरू नानक सचे पादशाजी कहें देने लखां लेरां चल रही है आने तेरे राविच जदो मैं तेरे दरवल आउना लखां लेरां लख लेरी ओ हाड चक्षड बागरे ने जित हूं मैं लंगना है ते बाबा फरीज जी ने नू होर सब्खे लफजां विच कह देता है के गलियें चिकड दूर कार नाल पे आरे ने हूं चलांतां पे जैकंबली रहांतां तो टैने हूं जदों बारों वेखांगे ओदों ते आई मीं देसदा है न भी मीं पहरे है गुर्दवारी जाना है ते चिकड है लंग के जाना है पर एक गाल बार दी है असल विच अंदर बड़ा चकड अंदर बड़ियां गड़ियां ने अंदर बड़ा चिकड जदों साठी सुर्थ उ अक्राडी येते होते कबरार्थ है हसे अगे जा नहीं सकती हसे लंगना ये सारे ये शर्व दोदी व्यक्या कर ऩे और देते निनम कहिंदे ऐक पेर पुटनन वासते वी हो सकना आक जनम meditate लगजार एक जनम एक पुटन पुटन दे लगजार पैर चल दे ही नहीं गुरु नानक साहब जीदा शब्द तुसी हर रोज पढ़ दे तित सर वर्ड है पहले निवासा पानी पावक तिन है किया पंकज मोह पाग नहीं चल ला है पैर कदम चुके नहीं जान दा कादे करके मारी कें दिने मो करके पंकज चिकड है मोदा मोदे चिकड विच एक पैर भी तुरना बड़ा कठिन कठिन ता है सुखा भी है नाल नाला पाविशा लेना गुर्मुक के नहीं केंदेने गुर्मुक पर नाली की है गुर्मुक दी पदवी की है गुर्मत विच गुर्मुखो है जो फैसला लैंडी शक्ति रखता है पैर चुक्णा उखानी ओधे मार्ग ते अुखा ताएं साड़ा मान फैसला ने लेंदा इरादगा नहीं करदा बी मैं अगे तुरने ते जन्ना चर एरादगा नहीं करदा उन्ना चर कई जनम लंग जन्दे ने उथी सो जदो कोई साडे कोलों बड़ी काली नल गुजरदा है उन्नों गुर्मूख कहिन दे ने जदो साडे कोलों तेज लंग दे नहीं सुपीड बेच बाबा सुचा संग जी वर गे उना नू वेख के फिर हीमत जी आउंदी तिना देख मान चाओ उठंदा हौं कद पाईं कुनता सा मैं मी तूर सकना मेरे कोलों एक बंदा बड़ी तेजी नड अगे लंगे है उना दे नाल तूरे अगे लंगे गा बड़ा अउखा रस्ता है पगतरवदास जीदा एक शवदाब जी नसांजा कर दें काट आव काट डूंगर करना एक निर्गुन बैल हमार रमये सियों एक बेंती मेरी पूंजी राख मुरार कोबन जारो राम को मेरा टांडा लादिया जायर इरहाओ दी तो कह उकेंदे ने काट अव काट डूंगर करना पहाड ते खाईयादा रस्ता है जिमें कोई हेमकुंट सहब जाए किना उखाए एक पासे बड़ी डूंगी खाई एक पासे बड़े उचे पहाड ने केंदे तेरा रा इस तरह अदा है तुरना बड़ा उखाए इस करके बहुते ते रिशी केशी डिरा लाके बैठे रहें दे लंगर मिली जानदा इस शको नंदलवो अगे रा उखाए यह मैं उदारन दे रहें आ सारा हो यह गलां बता करनी यह शर्दा ना तुटे मैं बहुती व्याख्या कर दें इस सारा कुछ ओई है असी बैठे होयां कालदा सारा शवद भी यह व्याख्या कर रहे है सी के संसारी ते रुके यह तारमिक बंदा भी रुक गया तारमिक कर्मा दे विच वेदा विच पुराणा विच बैशा वीच गला विच सिमर्त वेद पुरान पुकारन पूथियां नाम बिना सब कूड गाली होचियां अपाम यूती रुक गयां कोई जनेव ते रुक गयां कोई सुनत ते रुक गया ते सैन कर ले ना कोई पंच ककारां ते रुक गया बसोतों तक शीमत हो गया कोई ग्यान ते रुक गया, असी कथा ते रुक गया, कोई किरतन दिया मातरा ते रुक गया ये चीजा माड़िया नहीं मैदा खंड़ नहीं कर रहा, पर गल समझनी बड़ी जरूरी है मैं शुरू विच विशा क्या सी, असी कंड़े ते आके खलो जाने या, गुर्मत दी बेड़ी अगे है, ओदे विच पैर रखना अउखा है, बेड़ी वेख के वापस आ जाने या अगे होन के में पैर रख्या जाए, किसे पैर रख देनू जदो वेख्या, ओदों हीमत होएगी, कोई खत्रे बड़ा कम होवे, बंदा एकला हीमत नहीं करदा, इस करके गुरू नानक सहब ने जदों वेख्या, कि ए मारग तरमदा मारग जड़ा है, कोई विरला ही पैर चुकदा है, हीमत नहीं पहिंदी, ताकत नहीं यूँदी, अंदर पावर नहीं यूँदी, ते उनाने एक विग्यान दिता सानू, सहारा देन वास्ति विग्यान सी उन्नु कहिंदेने संगत, संगत, सुसाइटी, एक अठ, उदे विच पावर है, बड़ी पावर है, पावर के में, जे में आप पहुन कता चल रही है, जे दिवान सारा पर आवे ते जड़ा बारों आएगा न, उदे ते जादे सरीरां दा पावर असर पैगों कहेगा, बड़े लोग बैठे, मैं भी बमा, पिछे फोन कर बड़ेगा, उदे बड़े लोग, बड़ी संगत, हो राउन गे, हो राउन गे, हो राउन गे, पावर है, संगत वेच, ते जे थे दो ते न बैठे, उना क्या जी हो थे, कोई ने बैठा, पावर खत्म होगे, संगत दी पावर है, तुसी कदी वेखना, संगत दी गुरु स देओ ते माराज ने क्या दो में टाइम संगत करनी इदा की मतलब सी क्योंकि संगत तो अनू पावर देगी आज मैं आयां मैं अगे भी जाना है बाणी मैं तो अनू दे दिती है पर बाणी कले नू किसे विरले बंदे नू साहरा दें दी है वो पावरफुल व्यक्ति हुंद उस एकाठ विच रवो संगत बस एक आरने तरम दुनिया दे विच काट नहीं आजवी चूट कोई जादा नहीं पर चूट दा एकाठ है चूट दी यूनियन है हर एक चीज दी यूनियन एकाठ है उदे नियम ने सिर्फ तरम दी यूनियन नहीं है एकाठ नहीं है ते जदो ए दुआन होंदे ने मैंनों सुमा पुर्षदी वार वार याद होंदी बाबा सुचा सिंग जी दा विग्यानिक माइंड ते संतदा माइंड कठा सी उन्हान एक वार एक यतन कीता सी कि तरमदी यूनियन तरमदी सुसैटी तरमदी पावर पैदा कीती जैसे सिक्ष कौम जड़ी टिली जी फिर दी तिले बंदे नों ते परवान नहीं सन कर दे जे को तुरदा भी होंदा ना थोड़ा जा मोड़े जा सेट के उन्हों कहें दे तुरदा के में सिदा होके तुर जे को टिला जा इस तरह गोड़ जा होके बैठा उन्हों कहें दे बैठा के में सिदा होके बहो तखड़ा होके बहो जे कोई बोड़ दा टिला सी ते उन्नों कहीं दे ने चंगी तरह खब के बोड़ ए ओ संत स्पाई अंदर पावर सी जदो उन्हा दा सरीर टिला हो गया ते ओ एक दिवान ते गए ओ थे दिवान सजया ओया सी एक मापुशने उन्हा ने मेनों गल सुनाः यूMिले दिवान सजया सी बाबा जी गया दिवान विच बैठ गया ते उन्हाँ मापुशने बाबा जी नू पुच्छा आप इस तौड़ी सेध के में तिली लग दी एक बचन कीता उन्हान ने जिदे विच बड़ी शक्ती है जदोना ने पुछया बाबा सुचा सिंग जिनू तो अड़ी सेदा की हाले तिली लग दिये तुर्दे मसाओ ते हासके कैन लगे गड़ी प्राणी होवे ते ड्रैवर तकड़ा होवे ते लई फिरदा है गड़ी प्राणी होवे ते ड्रैवर हीमत वाड़ा होवे ते तोरी फिरदा होदे नाट काबले कस के प्रवा नहीं करदा ते गड़ी होवे नमी ते ड्रैवर होवे कमजोर होदे तो नमी गड़ी भी नहीं चल दी है बड़ी बड़ी पावर दी गाले शक्ती दी गाले क्योंकि साधिया गड़िया नमिया में ने अपा फिर भी थके फिर ने आ गड़िया नमिया ने आ हो गया जी आ हो गया ओ शक्ती दी गाल है अंदर ली दी ओ पावर उना तु मिल दी तिना देख मन चाओ उठंदा हो कद पाई गुनता सा अउखा रस्ता है जरूर कोई शक नहीं इस करके उना ने एक जतन कीता सी एक वारी के विशव दे संसार दे उना उच ओदियां ते बैठे सिखानू इकट कीता जाए विशव सेख समेलन करन दी उना दी मनशा सी पुराने जड़े सरीर ने उजान दे होन गे विशव सेख समेलन दा मतलब की सी एनी भी सारे सेख कठे करने जेडे सेख दुनियां पार विच वड़े वड़े तार्मिक सबावाले हन ते सरकारी आउदियां ते कम कर रहने उना नू एक थाँ ते कठा कीता जाए यूनिवर्स्टियां दे जड़े उपकुल पती ने प्रिंसिपल ने परफैसर ने वड़े वड़े डॉक्टर ने इंजिनियर ने वग्यानिक ने जेड़े वड़े अर्थ शास्त्री ने बिजनसमैन ने सारे नू कठा किता जाए कोज सेख माइंड़ होन पामे सिखी काट भी होवे होना दा मतलब सी होना नू में सदलो क्यों सदो जादो पांचसो बंदा कठा होवेगा न ते टाइसो विच्चों सिखी वाड़ा नाम ही होवेगा ते बड़े बड़े अमीर लोग पांचसो बंदा कठा होवेगा ते ओटाइसो जेड़ा सिखी तो बन जाए जदो दुझेया नू वेखेगा वो सोचेगा जे ए इन्ने अमीर ते उचे ओदें ते हुंदे सिख बन सकते ने ते मैं में सिखी पाल सकन सिखी बदेगी एक दुझे बलो वे उन्हाने जतन कीता सी चलो अमर्त विले दा समा है उदे बिच मैं लेग्टिव गल ना कवा भी साठी कौम दे जेड़े ठेके दारने उन्हानू कौम दी चड़दी कला चंगी नहीं लग दी क्योंकि कौम चड़दी कला बिच हो गई ते उन्हान दे आओ दे आनू फिकर पैजन दे उन्हाने देते रोख ला देती मैं नहीं करना चलो जिमे समा लंगया हुन मी है मैं सुने है बाबा अमीर सिंग उरा ने उपराला कीता है के पची कू ऐसे सिंग सिख गुरू के प्यारे जेड़े बड़े हो दिया तेने चंगे बिजनसमैन ने चंगे उन्हादे कामकारने मैं अदे आतमबाद तो बहुता दूर ना चला जाओं उन्हानू इस वारी मैं सुने है भी उन्हानने कोई सनमानित करना है तांकि सिखी दी सुसैटी दी पावर बन सके उन्हादी सोच सी तां मैं जड़ी गल कर रहा सी इस मार्ग दे उते कोई एक अला नहीं जा सकदा ते पगतर वदास जी केंदे ने तेरा रस्ता उच्चा निवा बड़ा है अकालपुर्ख मैं तुर प्यां काट अवगट डूगर करना रा तेरा बड़ा उच्चा निवा है एक निर्कुन बैल हमार ते जेड़ा बैल जिदे उते मैं समान चुक के तेरे कारवल आ रहे हैं जिदे उते बैठके वो बैल जेड़ा ना बल्द वो बड़ा कमजोर है वो बल्द केड़ा मेरा मन निर्कुन दा मतलब कमजोर बड़ा है डोल दा फिर दा निर्कुन बैल हमार ये बैल शब्द बड़ा प्यार है इननों थोड़ा जया समझना चाहिए दाए रात भी एक दिवान वेच्चोना ने विशा रख्या सी पाई गुर्दास जी नू समर्पिट सी ते पाई गुर्दास जी जी यां वारां वेच्च एक बचना है थम्हे कोई ना साध बेन साध ना दिस है जाग विच्च कोवा ओदे विच्च एक बचन होंदा है के जेडा तोल है न तोल ओदा एक को पैर रह गया तेन टुट गयने तोल तर्म दया का पूत ये थे पाई तर्वदास जी कहें दे एक निर्गुन बैल हमार जिस तर्म दे असरे जिस मान दे असरे मैं तेरे दर्वद आउना है वो कमजोर बढ़ा हो गया ओदे पैर तुटे पैने वो एक को पैर ते खड़ा है तोल खड़ा तार हेट पुकारा कमजोर पै गया है इस करके कमजोर जीवन दा एराने जिड़ा परमारत दा है हाँ पंत वेच असी आसकने है टिले मठे जिमें दे है पंत वेच आसकने है कोई हर्ज नहीं चंगा है पर जिड़े ए शब्द ने गुरु गरंस साहिब जी दे ए उस दुनिया देने जिते सिर देन वाले लोग पहुंचे जिड़े अगे गएने ओ केंदेने इस रा दे उत्ते उच्चा निमा थाए एदे ते तुरना गुरु दी किर्पा तो बिणा ते गुर्म खादी संगत तो बिणा बहुत ही अउख है बहुत कठने क्योंकि ज्यों ज्यों इस मार्ग ते बंदा तुरदा है उन्नू बे सहारा होना पहिंदा है सहारे छड़ने पहिंदेने सहारे परमात्मा दे रस्ते ते गुरु दे मार्ग ते क्योंकि सहारा परमात्मा अकाल पुर्ख ओदों देंदा है जदो उसी सारे सहारे छड़ने है ओदे तो पहला सहारा नहीं देगा आज एड़े बारां बार गुरु अंगत देव पाधिशा जी ने गुरु अमरदास जी नू बख्षिश कीते सन ओ एही सन तुसी पढ़ देऊ न जदो खोश होए ते माराज ने क्या निमाने आदा माने तू जदो उस बीबी ने क्या सी ये निथामा है निथामा ये थो गाली शुरू है सी जदो माराज जी पाणी लेके आ रहे सन ते ओ कड़ा डिगपया पाणी दा अप जी डिगे जलाए दी खड़ी दे बार ले पासे ते जलाई सी बीबी उदे कारवाले ने पुछे आ बार खड़ाक आया काओने ते उन्हे सबावक कहा दिता हूई है निथामा अमरू क्या गुरू अमरदास पादशाजी ने थामा ए गाले जदो गुरू अंगत देव जी ने पता लगी उन्हा ने क्या पुर्खा तू उन्हा दा थाओंवेंगा जिन्हा दा कोई थाने दुनिया दे विच तू उन्हा नु थाँ देएंगा ने थामे याँ दा थान गुरू अमरदास माराज ने माने याँ दा मान ने ताने याँ दा तान ने उटियां दी ओट, ने तर्यां दी तार, ने पतियां दी पत, ने गत्यां दी गत, ने असरें दा असरा पर इनना शब्दाँ दे विच इस मार्ग दा बड़ा वगयाने परमात्मा दे मार्ग दा क्योंकि سचाई ये है, ओ मान दें दा युनुए जेड़ा मनुख दुनिया दे मान तो पासी हो जाना ओ मान दैगई उनू पहला है बड़ा जरूरी ये मान दुनिया दा खत्म हो जित्थे दुनिया दा आसरा खत्म होंदा है उत्थे अकाल पुर्ख दा आसरा शुरू होंदा है उदे तो पहला वासरा नहीं दाएगा इसलिए ए मर्यादा है उदे दर्दी के जे उदे दर्दे तुर्न है उदे दर्दे उते तुर्न वास्ते पहली मर्यादा है मनुख बे आसरा होना चाहिदा संसार वलू उदे सारे आसरे खत्म होने चाहिदे हुने दे दो रस्ते ने एक मार्ग ग्यान दा है दुजा मार्ग दोख दा है ग्यान दे मार्ग ते कोई विरला तुरदा है दोख दे मार्ग दे राई ही एस्तिती पैदा हुंदी है के मनों के संसार दे आसरें तो उचा उठ जान दा है दोख ही उनु पासे करदा है संसारतों ने ते संसारता आसरा संसारता मौ संसारता मान तुठते ही ने ग्यान भी बाद बिच चूंदा है दोख ग्यान नु पैदा करदा है वैसे नहीं ग्यान पैदा हुंदा दोख ही ग्यान दी उपज पैदा करदा है जिवें असी किसे राते जा रहे हैं सानु ए ग्यान कदों पैदा होएगा भी ये थे कंडे ने जदो कंडा चुबेगा दर्द होएगी फिर पता लगेगा ये थे कंडे ने वैसे नहीं लगेगा जे कंडा ना चुबे ग्यान ने पैदा होएगा जे दोख ना पैदा हुवे ग्यान ने पैदा हुएगा संसार बारे इस करके जेडे जेडे लोग इस मार्ग ते गये ने गुरुनाणक सहीब ने दा विग्यान कहा दिता है उकें देने इस मार्ग दा दारु एदी द्वाईी दोखें हाँ ओदे वास्ते कुछ बंदा त्यार होए ते फिर उन्हों पर मात्मा दिन्दा है दुझे नू नहीं दिन्दा दूसरे नू नहीं दिन्दा मैं पिछे हुने एक मेनू सिंग मिले आओ थे बहुत अपने मन दे विच शह दुख सी हो दे बड़ा पीड़ित सी उन्हा ने क्या भी मेनू संसार ने बड़ा तोखा दिता है मैं बड़ा दुखी हैं दूसरे पासे उन्हा ने क्या कि मेनू कुई मापुर्श मिले सन उन्हा ने क्या तेनू जो कुछ संसार दा चाही दा है वो मंगला है सब कुछ मिल जाएगा कहिंदे मै जवाब देदिता मनू संसार नई चाहिए दा मनू नाम चाहिए दा हीमत वाड़ा बंदे हैं इटुड़े जै उन्हाने क्या जए हीरे चऊना है जवाराग चाहना है किरोड पती चाऊना है अर्ब पती जो चाउना है उह हो सकता है पर उहीमत वाड़ा बंदा से उन्हे जवाब दे दीता केंदे मैंनो नाम चाहिदा है उर रब दे प्यारे हसप है केंदे बड़ी चीज मंग लिया पलेट पर वड़ा बनावना पाएगा की हो या उस बंदे तो चटका लगा जिदे उते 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 सारी आस्ता सी सार विच सारा मोसी उते तो खिच के चटका लगा ते हुण मैं उते गया तो मैंनो केंदे बड़ा दुखी है मैं कहा तू आप इते मंग लिया आप इते उन्हा तो मंग लिया मैंनो नाम चाहिदा केंदे ये नाम है मैं के नाम दा प्लेट फार में नाम ने टिकना किते है बड़ा तुखी सी बड़ा डिप्रेस पर मैं उना नू एक उदारन दिती मैं के कदी वेखो जे तुरू नू ओदी माँ ओदी बाप दी गोद विचों बाउ फड़ के खिच के वगांदी ना तुरू ने एक आम राजे रहे के चले जाना सी अटाल तुरू पगित नहीं सी बन सकता हूँ वो सु दोखने उनू पगित बनाऊन दा रस्ता देता किते बन दा बन दा पगिते करता है काम चल दा है इस करके जे तार्मिक बंदे दे जीवन विच समस्या उन दिये ते समस्या उनने मंगिये क्योंकि समस्या ही जीवन नू पावर देंदी अस ये इस विग्यान नू समझ देने सत्त गुरू बार बार केंदेने हाँ ये गल वक्री है अरदास सिख करदा है बिकस्वटी उननी को लाई जिना को तू सारा देना अपने वास दिगल है नहीं पाई मंज जी नहीं मंगिया सी ना साड़े वास ते उ पारूपकारी हुंदे ने ए मंगिया सी हुना ने के सचे पादशा गुरू अरजन देव जी ने जदो खूब चोकड़े आ ते क्या मंज जो चाई दाई मंगिया ना फिर तके नल क्या कुछ मंग केंदे जे खुश होए हो ते एक किरपा कर दे आजे आउन बाले सिखा ते एनिया कसवटिया ना लाया जे जे कसवटिया लोणिया ने ते एक पासे एक हाथनल कसवटिया लाया जे ते दुझे हाथनल सारा दे आजे नहीं ते सैनी कोई नी तो अड़ी कसवटि किसे दुख बहुत बड़ा है समस्या रुकावट जिंदगी नो उचाईते लेके जन दी आप माँ पावड़िया चड़के आएं पावड़िया की ने जदो चड़े हैं रुकावटी पही ना गुलता नो जो और लोणा प्यार न पर उसानो उते लेके आएं इस करके जेना ए मारग अज मारज कह रहें कि इस मारग दे उते जे दोख है ते सुख है उननों ही समालना है सारा बेस दुवा सलोका अंदा जो गुरु अंगद दे पाशाजी दे ने और पावड़ी गुरु अमरदास जी दी सुही की वार उननना समये ले आपस विच बड़ा डूंगा जोड़ इस सारे ही शब्द विच दुवा सलोका विच और पावड़ी दे विच तार्मिक मनुक दी अंदर सुती हो यो शक्ती नो जगाया गया कि जे तू परमातमा दा आसरा लेना है ओदे ले तू तू त्यार हो के तेरे सारे संसार दे आसरे ठुट ठुट जान खत्म हो जान हीमत पैदे ही ता होगी नहीं ते हीमत ही पैदा नहीं दी बच्चे नो तुसी सारी उमर अपनी गोद वेच बठाई रखो किसे कामदान या के तुरेगे नी जिनने बचे विकास कीते ने ओ कीते ने जिनना दे माता पिता ने उनने छड़ देता जाओ जिदर मर जी जाओ उनना ने विकास कीता जिनना ने बवदा समाले आओ विकास नहीं कर से एत्थों तक कि जदों पंची दा बच्चा पहली बारी उड़दा है जे सारी उमर आलने ते बैठा रहे कदी नहीं उड़ेगा क्योंकि उनुँ एही रहेंदा है मैं उड़े आते डिग पेना है, मैं उड़े आते डिग पेना है, जिनने पंची ने, जदोना दे बच्चे, आंड़े आदे विचो निकल दे ने, आलने विच, वो बैठे रहें दे, कई कई दिन, उड़ नहीं सकते, ते जदोना दी मां वेख लेंदी, भी होनो उड़न जो गयाओ तो सम्झाओं दिय भी उड़ नहीं उड़ना क्योंकि हीमत नहीं पैई धी अजे पहली बार उड़ोड नहीं हीमत नहीं पैगी फिर उदी इन्म और उन्हों तकां मार दिय उतूं तकां मार क है दिय अल नेविछी जदों डिगदा है जदों खत्रा होंदा है कि गया हुन जमीन ते बच जांगा स्रीर दी अनरजी उसे बेले जाग पेंदी उड़ना शुरू कर देंदा डिगदा डिगदा वैसे नहीं उड़ेगा पामे सारी उमर उन्हों बठा दे वालने विच उड़ेगा नहीं उड़ेगा उदों जदों उड़ने दे विच उड़ेगगया जन्दा है इसे तरह सी संसार दे अलने विच जिननानू गुरू ने उड़न दी जाइस सख़ूनिये उनानू इस अलने विच्छों तका मारके देखदा बार ताँ उड़ देने बाकी ते अपना अलने मिच्छी सारे मैं नहीं कहरे अभी सारे अलने चट देनगे ये थोड़या नहीं अलना चटना हुंदा है वो ही उड़ देने बाकीया नहीं पर ए जड़ी गल है वो बाणी दी गले कह रही है के बन्दे दी जिंद की विकास नहीं कर दी जिनना चे रून संसार तो ठूक करने लग दी दोख नहीं लग दा इस बड़ा जरूरी है दोख दो पर कारनल अंदा है एक बन्दे दे पाप करके दोख अंदा है हुण ए चीज मैं कई था माते बेंती कीती जिड़े टौब कांदे गराकने उना नो ते नहीं समझ वेचे उन्दी होते कहिं दे है हुंदा है नहीं है एक कथा है ही कितों है बाणी दी कथा है सारी दी क्योंकि यसी सारी कथा लोकां दी वाषना नो जगाउन वास्ते किती है वाषना नो कटाउन वास्ते कदे नहीं कित बाओट काट लोग बड़े काटने जेड़े लोग जाके ने जेड़े इस तरह दे बाबा सुचा सिंग जी वरगे ओ वस शचाई दी गल कर दे रहे वे साच किये उन्हा ने लोकानू उड़न वास्ते परेरिद कीता इस संसार दी सचाई समझाईए हाँ इस मारगते मैं बेंती कर रहा सा इस संगत दी जेड़ी परंपरा माराज ने दिते के इस मारगते तू कला नहीं जा सकेंगा तेनू सहारे दी लोड़े आसरे दी लोड़े जदो तू उस आसरे विच तुरेंगा उन्हा दे विचों तेनू सहारा मिलेगा है नहीं इस तरह दे सादू दी निशानी है दसी बानी दे विच सादू दी निशानी हो और बार कोई नहीं होंदी बार बचन लगे हुए ने बाबा जी तुसी पढ़ सक दे हो चलो खंडन नहीं किसे दा कोई कपड़े जमें दे मर्जी पाए जमें दे मर्जी ना पाए ये दे नल कोई फरक नहीं पहिंदा पर उना दा एक बचन लिखे होना है तुसी पढ़े होएगा कडाईयां वाले चुड़े नहीं पाउने जदों अंदर सिखी कमामांगे ते अंदर दे हीरे बार पर गटों लग पहनगे नजर आ जानगे पता लग जाएगा ये दे अंदर तर्म है उस कैटा गरी दे सादू सादू दी इन शानी है माराज बानी विच ओधी निशानी दस देने जरूर ओधी निशानी है ओधी निशानी एको है जिननों मिलो जिदी ओधी गल करो ते मान आपने आप इकागर होन लग पह आपने आप इकठा होन लग पह एहे निशानी साद की जिस पेटत तरिया है किदे विचों टरूए मानदे ख्याला विचों तर जाये क्योंकि साड़ी सारी जिन्दगी ख्याल मंदल विच गुजर दीए ख्याल मंदल विच थे जित्तु एक बार यसी लंगनें जीवने होते लंगना शुरू कर दें रसी अपने थां बना लिंदी, पत्थर विच उते चली जांती होती, उसे किसरी जांती बिलकुु ख्याला विच, विचारा विच इस करके बाबा जी क्या कर देसन के एक संसारदा ग्यान है एक तरमदा ग्यान है संसारदा ग्यान इना खतरनाक नहीं है जिनना तरमदा ग्यान बंदे नू रोक के रख़दा है उक किनारे ती रख़दा है बेड़ी विच सुवार होनी नहीं देन पर उस सारे ख्याला नू तोड़न वाले ने अगे लएके जानवाले ने तिना देख मन चाओ उठनदा हों काद पाई गुनता सा उना दे जीवन नर सबंदित कोज चीजा किते किते मिल दियां रहें दियां वदेश विच सांपिछले पंदरावी दिन तो एक सरीर मिलेया एफ्षोड विच ताउना ने एदस्यावी साठे कुड़ जदो आये सी असी उना दे नाड रहे हैं बाबाजी दस पंदराव दे ताउना ने एक गल सनाई जीड़ी बानी दी व्याके है सादू किये सादू कोई मैकाल बेंती किती सी सादू अदे आपक नहीं है सादू टीचर ने टीचिंग एक तर्म दा छोटा जया अंग सी असी टीचिंग नू तर्म कह दिता बड़ा बड़ा नुकसान कर ले विचार नू तर्म कह दिता विचार ओदी शिर्फ एक स्टेप है थले बाड़ा ओदी उते पैर जरूर रखना पहेगा विचार दी लोड जरूर पहेगी पर विचार संपूरन तर्म नहीं है उस सरीर ने जड़ी गल की थी केंदे कार जाना अपम बैक गल बाद करांगे केंदे साड़े कुड इते रहे सी उन्हा विच एक विशेस्ता सी के इने दिन जड़े कार विचो रहें दे सन मैं उकार दे गेड़े कड़दा रहा मेरे कुल आपने कार बैठे ने गया उन्हा दे कोलो आउननू चेतने सी करदा जी करदा सी चोवी केंटे कोल रहा ये पहली निशानी सादू दी जड़े विच खेच है जिणा सानू कशिश पहुंदा खेच पहुंदा कोई होते पामें बिचार ना होवे कोई ग्यान ना होवे कोई अखर ना हो फिर उन्हें एक गल के HU कहेँए मेनूने इसी पता नाम की हुनदा ये थे बाञी की हुनदा अपने हुआ काई गल उनने बिलकुल सौव परसेंट ओ कहिंदा है भी जदों ना दे कोल जाके वई दासी सरीर दे अंदर मान दे विच मूल मंतर इस तरह चलन लग पहिंदा सी जिमें सल्फ मारने आते गड़ी स्टार्ट हो जान दी जप आनी पहिला होने इस सादू दी निशानी है क्योंकि उदे अंदर इना संगना हो गया नाम इना परवावे ते सादू दा कम भी सिम्रन है नाम है ठीक है उना ने अदुती गुर्मत संगी समेलन कराये ने पर उना ने नाम सिम्रन अवियास भी कराये ने ओ पासा हुन थोड़ा जा काट है ये जरूरी है त्यान रखना चाहिदा है मूल कम ओ है इस करके मारज निकल के आए के नाम बिना सब कूड गाली होचियां होर गला वे चीना किदे फस के रहे जाना बाकी बाकी तो दे सुपोर्ट करन बाले ने नाम दे किते नाम ते हई नहीं केंदे और सारा कुछ आया बराद ते सारी है लड़ाइ कोह नहीं विच्छ बराद सारी चड़ी हुई साजभब के सब चल दा पहिए टोल बज़ रहे ने बैंड बज़ रहे ने कई प्रकार दे पदार्थ बने ने सारा कुछ चलता है केंदे बाबा बाबा होगी उन्हाने क्या जी अनादकार जी केदे नल करना है केंदे ओ ते आया जी नहीं केंदे तुसी की लेन आयो फिर इस तरह गुरु गरंसाहिब नाम नू केंदे लाडा है बंद की नो कें दे सिख सवेरे कुई दासमिंट लाके आया है ते तूं सिख है एवे ना के दे टोकरा जा चुक के तुरी फिरी भी मैं बड़ा बड़ा सिख हूँ नाम तो बिना तू सिख नहीं है नितनेम तो बिना तू सिख नहीं है इस करके एज़ड़ा विशा मैं ताँ विच ले रहा सी क्योंकि नाल नाल गुर्मखा ने क्या विशा लेना है दे विच दो दिन ते गुर्मुख कौन होंदा है गुर्मुख अधियापक नहीं होंदा गुर्मुख चुप करके बोलता है हाँ ओ बोले ते ओधी मर जी ओपन नी बोल सकता है ओधी मर जी पर ओ जादा तर चुप करके बोल दा है ते चुप करके बोलन दी जाच दस दिन दा है ओधे विच कोई अयोजन दी लोड नी पहिंदी किसे चीज़ दी लोडने पेंदी इस करके इस मारग दी व्याखिया गुरु अंगद देव पादशाजी दूसरे पादशाज उनना दे दोस लोग हन और एक पौड़ी जड़ी है ओ गुरु अमरदास माराजी दी सुई की वार देविच दर्ज है और जिड़ा विशा आपां लियाए कि इस मारग दे उते तुर्न बाले दे जीवन दे विच रुकावट दुख सुख जरूर अंदा है और ओ दूसरे सलोक विच क्या है इस मारग दे आदमी ने असरा जरूर हुएगा संसार बलो जरूरी है होई नी सकदा क्योंकि बंदा तुर्दए ही होई ओदों है जोदों बे आसरा हुंदा है ओदे ची हीमती ओदों पैदा हुंदी है इस करकी करें दे किस ही कोई कोई मंज निमानी एक तूं होने दे आपां जेड़ी विचार कीती है ओदे नाड ओदे जोड पौने ने जो शब्द लिखिया है यह ओदा विस्तार सी जो आप हम बुल लिया है पर समझता हावेगा जे पूरा टाइम एक रास सुने है जे टुकड़ें दे विचो बार चले गया ये थे जोड नहीं पहना हो जे विचो विचो हूर कुछ कर दे रहे है फिर नहीं जोड पहना क्योंकि विचार दा सबंद ये है हर जी सूखम अगम है कित बिद मिले आ जाए वो सूखशम है अकाल पुर्ख दी बानी दी विचार जेड़ी है ओ कोई इस तरह दी फिल्म नहीं कि पांज मिन्ट वेखलो ते पांज मिन्ट छट देओ कुछ नहीं आथ विचाएगा इते कहरे ने किसी ही कोई कोई ए ओ वस्ता है जिते एक तार्मिक व्यक्ति दी सुर्थी सेंटर बिच चली जान दी जिते संसार खतम हुंदा है ते नरंकार दा बाड राजंद उट जाके सुर्थी अड़ जंदी क्योंकि सारे संसार दी असरे टुट गया अगों जे असरा मिलें ने ओ अस्तान पीड़ा दाइक अस्तान दुख दाइक संसार भी चोट गया अगों कुछ मिलें ने उते व्यक्ती बहुत दुखी नहीं हुंदा एक तड़पना दे विचो गुजरदा है उत तड़पना में उती परसीजर है दे आतमवादी उते विचो दी शुदी किती जन्दी उनूं तोता जन्दा है साफ किता जन्दा है उनुमारज ने किया है सर्म खंड की बाणी रूप तित्य काड़त कड़िया है बहुत अनूप उते कड़िया जन्दा है मनुख दी सुर्टी कड़ी जन्दी संसार पिछे रह गया है अगे कदम चुकन दी हैमत नहीं है कंड़े ते खलोता है मनुख उते कम दी सुर्टी उदी बहुत कम दी जिमें जहाज उस सेंटर ते स्पेस विच जाके बहुत उदा जोर लगदा है जिते थले वाली जमेंड दी खेच खतम हुं दी है ते उपर वाली खेच उनू अगां खेच दी है तो थोड़ा जा थाँ पार करना हुनू बहुत अउख है ए सारे शबद उस सेंटर नर्स बंद रख दे जिते दुनिया दा कोई असरा नहीं रिया आद्मी कला हो गया उस थान्य क्या थम्वेङ कोई ना साद बिन उथे व्यक्तिनू गुरू तो बिना साद संगत तो बिना सहारा नहीं कोई दे सकता इते जाकर बहुत सारे लूग डिस्टर्ब होज़न देन जिते अगय भी नहीं जा सकते पीछे भी नहीं आ सकते उते साथ संगदी लोड़ पेंदी उते मारज फिर केंदे अरदास करनी पेंदी किस ही कोई कोई मांज निमानी एक तू किसे दा कोई सहरा है किसे दा कोई सहरा है किसे दा कोई सहरा है पर मेरा होर कोई भी सहरा नहीं तू ही एक सहरा है हुन मेरा अर्दास निकलीए अर्दास अकाल पुर्खदी पैदे योदों होंदीए लोक कुटाम सबू उते तो रहे जो तो आपन बेड़ी आवे हो दुन्या दे सारे सारे खतम हो गए किसे दा कोई सारा है किसे दा कोई सारा है पर मेरा कोई सारा ने तेरे तो बिना निर सहारा ते ओदे तो बाद अकाल पुर्खदा सहारा शुरू हुंदा है जे एक निमक मातरवी असी संसारदा आसरा लेलिया परमात्मा साथी मा नहीं पड़ेगा सगल दवार को जाड का है गह उतुहारो दवार दवार छडनी पैन गे आसरे त्यागनी पैन गे एनी भी बारों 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 चली जाए कोई हर्ज नहीं संसार विच बारों बारों मुख की बात सगल स्यों करता पर जेडा सेंटर पुएंट है उते कोई सहरा नहीं बचना चाहिएदा एक परसेंट भी नहीं बचना चाहिए दा अपने मानदावी सहरा जो अशोद है ओ भी नहीं बचना चाहिए दा मनुख बेलकुल बे सहरा होना चाहिए दा फिर साड़े विच एक उनों अंग्रेजी विच केंदे सेव अनरजी जो कठी हुई पही है तक जागी नहीं ओ खुली नहीं एमरजंसी एनरजी जड़ी अंदर लुकी पही है उसनों शबदा परगटाव किया गया ओ परगट के हो नहीं होंदी असाड़े मुवैल दी बेंटरी विच भी जदो खत्म हो जाए एक सेव एनरजी वो दा आउप्शन है ओ फिर जागरे तुन दी जदो सारी पावर मुख जाओ दी बेंटरी दी साड़े अंदर एक अकाल पुर्खदा बल है शक्ती है जबें गुरुत एक बहादर साहिब केंदे बल चुटके ओ बंदन परे कचुना होत उपाए कव नानक अब ओट हर गाजज़ों हो सहाए बल हुवा बंदन छुटे सब किछ होत उपाए नानक सब किछ तुम्रे हाथ में तुम ही होत सहाए साड़े अंदर ली जो ओ सेव अनरजी पर मातमा दी शक्ती गुपत पई होई है बंद पई होई है वो किदन जागनी है जिदन बाकी दी सारी शक्ती कम करनी बंद कर गई उस बंद होन नहीं उदा स्विच आउन कर देना है उन्हें खोड़ देना है फिर उस सवा लख दे कि खलो सकता हो आदमी अजे ताक आपा एक आम आदमी है बाबा दीव सिंग कांड में बाबा दीव सिंग दी ओण ओण इनरजी जो सेव अनरजी कठी होई है जो एमरजनसी पावर है ओण कर आढ़ गाब नहीं कि बला हों दी क्यी बारी साथे बिच जाग दी जाग दी किमें एक बंदा दुकान ते सारा दिन कम करदा रहा दुकान तो ठक तुट के रात नू काराया एक कदम गड़ी चू उतरना में यो खा सी एनना ठक चुका सी कारवाड़ी केंदी भी बहुत केंदी मैं ठक्या बहुत आई थी परिशादा देओं हिल भी नी सकदा ये न ठक गया शक्ती रही हुई नी परिशादा शक के लमा पहन लगा ते फोन आगया पिछो दुकान तो नू करदा भी सरक्ट शाट हो गया बिजली शाट हो गया ते दुकान नू अग लग गया ओई बंदा जिड़ा केंदा मेरे तो कदम नी चुक्या जांदा च्छाड मार के उठ्या गड़ी पजाई ते पहुँच गया वो शक्ती कितों आई वो सेव अनर्जी जड़ी अंदर लुकी पई जिनाचर दुनियां दियां शक्तियां काट आफ ना होई हैं उन्हादे कनेक्शन टुटे ना उद्धन पैदा हुएगी फिर पता लगेगा उन्हों कहरे ने मारेज हूं बलहारी सत्गुर्य अपने जिन गुपत नाम पर गांजा गुपत शक्ति नो जिनने पर्गड कर द किता है ऐसे सत्गुर्य तो मैं बलहार हां उस सबांदवेची गुरु अंगत देव जी कहरे ने किसी ही कोई कोई मांज निमानी मैं गरीव दा तूँ हुन एक आसर हैं होर कोई आसरा नहीं ते अंदर दा वराग उस वेले फिर एना तीवर हो गया उदे अंदर दी प्रफा की है ओ जग्यासु कहिंदा क्योंना मरीज़ रोए जां लग चितना आवही मैं रो रोके मर ही क्योंना जावां एदे अर्थने पाव मेनू मर जणा चाहिदा उदे तो बिना पाव मेरी मौत है उदे तो बिना जिनना चिर हो दी याद अंदर नहीं टिक दी होदे नर सुबंद नहीं बनदा महला दूजा जां सुक्तां सहू रावें एक गुर्मुक दी वस्ता है कि जदोंनु सुख आंदा है उदे विच भी उपर मातमादा सम्रन करदा है क्योंकि दोख विच सम्रन करना सुख है सुख विच बहुत वुख है सुख आदमे नो सुवंदाए गाफल करदाए कमजोर करदाए सुख दोख ओदी पावर नो जिगवदाए ए उल्टियाने गलां समझ विच नियौन गी दोख ओदी पावर जड़ा सुच है उनो आउन करदाए चलंदाए सुख ओदे स्वेच नो आउफ करदाए कमजोरी पैदा करदाए इस करके जे तरम कमजोर होया है जहां सेख कौम विच कुई कमजोरी आई ये ते ओदा एक कुई कारण है सुख सादन आईश परस्ती खाना पीना material mind पदार्थ वाद उने नो कमजोर कीता है उने दी शक्ती नो शीन कीता है खत्म कीता है इस करके कहने तूँ ख्याल रखी दुख विच ते तूँ यादकारी लेना है सुख विच यादकारन दी कोशिश कर क्योंकि सुख ही दुख दी शुरुआत हुंदी है उदे यादके पैनिया निकलनी है उनु दुख केंदे ने जा सुख ता सहुरावे हो दुख भी समाले हो है उना ने दुख विच भी उनु समाले है उनु याद कीता है उदा सिमर्न कीता है गुरू अंगत देव पाशा केंदे नानक कहे स्यानिये एंकंत मिलावा हुए हे स्यानिये पाव हे जीव इस तरह उस कंत पती नू मिलिया जानदा है जदों दुख ते सुख बराबर हो जानदेने जे नू हूर खुलना हुए ते आप जी एक शब्द पढ़ सकते हूँ गुरू ते एक बहादर सहीब जीदा जो नर दुख में दुख नहीं मानने सुख सनहे और पै नहीं जानके कंचन माटी मानने जदों समता होंदी समद्रिष्टी बराबरता पैदा होंदी इस तरह उस वैगरू दी प्राब्ती हुंदी है पवड़ी ओधे फिर उस्तत करनी मी अकाल पुर्ख दी बंदगी करना लगे आप बनों के कहिंदा है भी तेरी बड़े आई इन्नी बड़ी है मैं उदे है के बिलकुल चोटा उदे समने इन्ना विशाल पंदारा आजन दा है अकाल पुर्ख दी स्रिष्टी दा उदे कहिंदा हों क्या साला ही किरम जन्त बड़ी तेरी बड़े आई किरम छोटा जा कीड़ा जदो तुरे सा उदो सोच दे सा तेरी सारी व्याख्या कर लेनी तेरी सारी वड़े आई कर लेनी पर हुन जदो तेरे पंदारे खुले ने हुन पते नहीं लगता तेरा केड़ा पासा फड़ी है ते केड़ा चड़ी है तू एना बड़ा है तेरी वड़े आई नहीं हो सकती फिर कहिंदे तू अगम दयाल अगम है आप लहे मिलाई हुन उस सेंटर ते जिते गुर्म खड़ा है उ कहेंदा है तू अगामा पहुँच थे तक मैं नहीं पहुँच सकता तेरे तक मैं नहीं आ सकता तू अपनी बाँ करके हात फड़के मेंनू अपने वाल खिच सकता है आप लहे मिलाई तू आप मिला सकने मैं तुझ बिन बिली को नहीं तू अंत सखाई बिलकुल एको ही विचार ते सारा शब्द उचारिया गया है पौडी दा समेल स्लोकानल बहुत गहर है तेरे तू बिना मेरा हुन कोई मितर नहीं रहा जो आपां पिछे विचारिया है तेरे तू बिना मेरा कोई दोस्त नहीं रहा रहना में नहीं चाहिए दा क्योंकि तू दोस्त बनने ही हो दने तू मान देने ही हो दने जिदन निमाने हो गया तू तान देने ही हो दने जिदन निताने हो गया तूँ ओट देनी हो दूए जदो ने उटे हो गए संसार वन इसलिए दी फीस अउकी है थोड़ी जी कटी ने संसार दी ओट शड़नी बहुत अउकी है इस करके कहिं दे मैं तुझ बिन बेली को नहीं कोई भी मेरा होर मितर नहीं तेरे तो बिना तूँ अंत सकाई ये थे अंतदार्थ मौत नहीं है ये थे अंतदार्थ है परमातमा दे मारक ते तुरदियां अखीर ली कलास उते तूँ ही सहता कर सकना होर मेरे नाड कोई नहीं जा सकता उते तूँ ही सहता कर सकना है अंड जिड़ी कलास है बिलकुल अखीर ते उते मैं नहीं कुछ सक कर सकता तूंही सहाई हो सकना है जिते मारेजी केंदे सहे सियानपा लख होएता एक ना चल ले नाड कुछ भी नाल नहीं तूर दा उते ना सियानप कम करे ना कुछ होर कम कर दी जो तेरी सरनागती तिन लहें छडाई हाँ जेड़े तेरी शरन विच जाकर खलो गएने उना नूतू संसार विच्चों छडा लेना है मुक्त कर देना है मोतू उचा कर लेना है नानक वे परवाह हो है उए एक वे परवाह शक्ती है गुरू अमरदास जी खेंदेने उनू कोई परवाह नहीं पर किन्ने मेरे पगत होनगे किन्ने ना होनगे इवे गुरू दी अवस्ता है उनू कदी फिकर नहीं कि मेरे किन्ने चेले होनगे मेरे नल किन्ने लोग तरनगे जिन्ने तरन ओ जी आयानू कहिंदा है जिन्ने ना तरन उन्हों कोई फर्क नहीं पेंदा दुआ अवस्ता विच एको जै नानक बेपरवाओ है तिस तिल ना तमाही तमाही दार थे खिच तमा करना उन्हों किसे चीजनल कोई अटैज्मेंट नहीं है खिच नहीं है तमा नहीं किसे चीज दी तिल जिनीवी थोड़ी भी बिलकुल बेपरवाओ ना है इस सारे ही शब्द विच माराज ने उस मारगते मैं तुझ बिन बेली कोई नहीं किसी कोई कोई यूस अवस्ता दा जिकर कीता है जिदे विच आदमी बिलकुल इकांत विच इकला हो जन्दा है फिर उदा साफर ते व सकते